हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Rohini क्लासेस में। तो आज हम क्लास नाइन्थ की साइंस का CHAPTER-6 देखने जा रहे हैं, जिसका नाम है ऊतक। तो चैप्टर को शुरुआत करने से पहले जो है हम देखेंगे ऊतक के बारे में। ऊतक यानी कि टिश्यू। टिश्यू क्या होता है? अब देखिए, पिछले चैप्टर में हमने जो है कोशिका देखा था, ठीक है। तो उन्हीं कोशिकाओं के समूह को, मतलब किसी जीव के शरीर में कोशिकाओं के ऐसे समूह को कहते हैं जिनकी उत्पत्ति, जिनकी ओरिजिन जो है ना एक समान होती है और एक जो है वो स्पेसिफिक यानी कि एक विशेष कार्य करती हो, ठीक है। तो अधिकांशतः जो ऊतक होते हैं ना, इनके आकार और आकृति जो होती है ना एक समान होती है। लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी जो है कुछ ऊतकों के आकार और आकृति में असमानता भी पाई जाती है, लेकिन उनकी जो उत्पत्ति और कार्य होते हैं ना वो जो होते हैं वो समान होते हैं। तो कोशिकाएँ मिलकर किसका निर्माण करती हैं? ऊतक का निर्माण करती हैं। तो आज हम डिटेल वे में ऊतक, ऊतक के प्रकार का डिटेल वे में स्टडी करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, हमने पिछले अध्याय में पढ़ा था कि सभी जीवित प्राणी और पौधे जो हैं कोशिकाओं के बने होते हैं। एक कोशिक जीवों में सभी मौलिक कार्य जो है एक ही कोशिका के माध्यम से किया जाता है। हमने अमीबा पैरामीशियम का उदाहरण भी देखा था, ठीक है, कि अमीबा में एक ही कोशिका द्वारा गति, भोजन लेने के लिए क्रिया, गैसीय विनिमय, विनिमय और उत्सर्जन, ठीक है, इनकी क्रिया संपन्न की जाती है। लेकिन बहुकोशिक यानी कि मल्टी सेलुलर जीवों में लाखों कोशिकाएँ होती हैं और इनमें से ना अधिकतर कोशिकाएँ जो होती हैं वो क्या करती हैं, स्पेसिफिक यानी कि विशिष्ट कार्यों को ही संपन्न करने में सक्षम होती हैं। तो प्रत्येक विशेष कार्य कोशिकाओं के माध्यम से जो है समूहों द्वारा किया जाता है। तो कोशिकाओं के ये समूह एक विशिष्ट कार्य को ही अति दक्षता पूर्वक संपन्न करने के लिए सक्षम होते हैं। और मनुष्यों में पेशीय कोशिका फैलती और सिकुड़ती है, जिससे क्या होता है, जिससे गति होती है। और तंत्रिका कोशिकाएँ जो हैं संदेशों की वाहक होती हैं। तंत्रिका जो है सेल जो है हमारे पूरे शरीर में पाई जाती है, तो उसका काम क्या है, इंफॉर्मेशन पहुंचाना और ले आना, ठीक है। तो रक्त, ऑक्सीजन, भोजन, हार्मोन और अपशिष्ट पदार्थों का वहन करता है। और पौधों में ना वाहक नलियों से जो है संबंधित कोशिकाएँ भोजन और पानी को एक जगह से दूसरे जगह ले जाती हैं, यानी कि जो बहुकोशिकीय जीवों में श्रम विभाजन होता है। और शरीर के अंदर ऐसी कोशिकाएँ जो कि एक तरह से कार्य को संपन्न करने में दक्ष होती है ना, सदैव एक समूह में होती हैं। अब इससे ये ज्ञात होता है कि शरीर के अंदर एक निश्चित कार्य एक निश्चित स्थान पर कोशिकाओं के एक विशिष्ट समूह द्वारा संपन्न किया जाता है, ठीक है।
तो कोशिकाओं का ये जो समूह है ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है ऊतक। और ये ऊतक जो है ना अधिकतम दक्षता, ठीक है, बहुत अधिक दक्षवान होते हैं ऊतक। तो ये ऊतक जो है क्योंकि कई कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं, ठीक है, तो जब एक कोशिका इतना कार्य कर सकती है तो कोशिका का समूह कितना कार्य करेगा। तो ये ऊतक जो है अधिकतम दक्षता के साथ कार्य कर सकने के लिए एक विशिष्ट क्रम में व्यवस्थित होते हैं, ठीक है। रक्त, फ्लोएम, पेशी ऊतक के उदाहरण। तो क्या देखा हमने? वे कोशिकाएँ जो आकृति में एक समान होती हैं और किसी कार्य को एक साथ संपन्न करती हैं, तो समूह में एक ऊतक का निर्माण करती हैं। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अब ये क्वेश्चन रेज हो रहा है कि पौधे और जंतुएं क्या एक ही तरह के ऊतकों से बने होते हैं? तो इसका जवाब हम आगे देखेंगे। अब आइए हम जो है विभिन्न ऊतकों की संरचनाओं और उनके कार्यों की तुलना करें। क्या पौधे और जंतुओं की संरचनाएँ समान होती हैं? बिल्कुल नहीं होती, दोनों में बहुत अंतर है। तो क्या दोनों में समरूप कार्य करते हैं दोनों? नहीं, बिल्कुल नहीं। अब देखिए, दोनों में स्पष्ट यानी कि दिखाई देने वाला अंतर है। क्या पौधे चल सकते हैं? नहीं, यानी कि पौधे जो है स्थिर होते हैं, वे गति नहीं करते हैं, क्योंकि उन्हें सीधा खड़ा होना होता है ना, सीधा खड़ा होना होता है, तो जाहिर सी बात है उनमें जो है कुछ चीज़ बड़ी मात्रा में पाई जाएगी सहारा प्रदान करने के लिए। तो जो है बड़ी मात्रा में सहारा प्रदान करने वाले उनमें ऊतक होते हैं। और ये जो है ना सहारा प्रदान करने वाले ऊतक प्रायः किससे बने होते हैं? डेड सेल से, यानी कि मृत कोशिकाओं से। अब दूसरी ओर जंतु को ले लीजिए। जंतु को तो भाई भोजन, आश्रय, साथी, इन सब की खोज के लिए इधर उधर विचरण करना है, ठीक है। पौधों के समान ये स्थिर तो रह नहीं रह सकते ना, ठीक है। ये जो है पौधों की अपेक्षा ऊर्जा का अधिक उपभोग करते हैं। जाहिर सी बात है जब इंसान वर्किंग मोड में होता है तो एनर्जी ज़्यादा लॉस होती है, ठीक है। तो जंतुओं के अधिकांश ऊतक जो होते हैं क्या होते हैं? जीवित होते हैं। क्या होते हैं? जीवित होते हैं। तो जंतु और पौधों के बीच जो है उनकी वृद्धि के प्रतिरूप में एक और भिन्नता है। क्या भिन्नता है भाई, ये भी देख लेते हैं। तो पौधों की वृद्धि जो होती है ना कुछ क्षेत्रों में ही सीमित रहती है, ठीक है। या तो नीचे से जड़ बढ़ेगा या ऊपर से तना बढ़ेगी या पत्ती की संख्या बढ़ेगी। जबकि जंतुओं में क्या होता है, जंतुओं में ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो पौधों के कुछ जो है ऊतक जीवन भर विभाजित होते रहते हैं, ठीक है। यानी कि पौधे जो है कुछ ऊतक जो है उनके जीवन भर विभाजित होते रहते हैं और ऐसे ऊतक कुछ क्षेत्रों तक ही में जो है वो सीमित रहते हैं, ठीक है, सीमित रहते हैं। और ऊतकों की विभाजन क्षमता के आधार पर ही ना पौधों के ऊतकों का जो है वर्गीकरण किया जाता है।
तो देखिए वृद्धि यानी कि ग्रोथ और विभाज्योतक यानी कि विभाजन होने वाले ऊतक जो है और जो है स्थायी ऊतक। तो जंतुओं में जो है कोशिका वृद्धि अधिक एक रूप होती है, ठीक है? यानी कि जंतुओं में विभाज्य और अविभाज्य क्षेत्रों में यानी कि विभाजित होने वाले क्षेत्रों में और ना विभाजित होने वाले क्षेत्रों में कोई निश्चित सीमा नहीं होती है, ठीक है? अंगों और अंग तंत्रों, ठीक है, बॉडी और बॉडी सिस्टम का संरचनात्मक संगठन जो होता है जटिल पौधों की अपेक्षा ना जटिल जंतुओं में अति विशिष्ट और सीमित होता है, ठीक है। ये जो मूल अंतर होता है ना, ये मूल अंतर जो है जीवधारियों के दो महत्वपूर्ण समूहों के जीवन यापन के विभिन्न तरीकों को दर्शाता है, विशेषकर इन इनके जो है भोजन करने की प्रक्रिया में, ठीक है। संरचनात्मक संगठन जो है एक और पौधों के गतिहीन अस्तित्व और दूसरी ओर जंतुओं के प्रचलन के लिए अंग तंत्रों के विकास हेतु विभिन्न प्रकार के अनुकूलित होते हैं। तो क्या है कि जटिल जंतुओं और पौधों के जो है संदर्भ में अब हम ऊतकों की अवधारणा के बारे में चर्चा करेंगे और उसके पहले जो है हम देखते हैं कुछ क्वेश्चंस। I hope आप इन दोनों को क्वेश्चन का आंसर दे लोगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है ऊतक क्या है, यानी कि क्या है ऊतक? ऊतक जो है कोशिकाओं का समूह होता है जिसमें जो है कोशिकाओं की संरचना, उत्पत्ति, कार्य जो होते हैं वो एक समान होते हैं। क्या क्या एक समान होते हैं? कोशिकाओं की संरचना, उत्पत्ति और कार्य एक समान होते हैं। वो क्या कहलाते हैं? ऊतक कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है बहुकोशिक जीवों में ऊतकों का क्या उपयोग है? बहुत बड़ा उपयोग है, मैं आपको बताती हूँ। देखिए बहुकोशिकीय जीवों में जो है ऊतक संरचनात्मक शक्ति और यांत्रिक शक्ति प्रदान करते हैं, ठीक है। श्रम विभाजन करते हैं, ठीक है, कि हमारे हाथ को ये कार्य करना है, पैर को ये कार्य करना है, दिमाग को ये कार्य करना है, हार्ट को ये कार्य करना है, ठीक है। और अधिकतम दक्षता के साथ कार्य कर सकने के लिए ना एक विशिष्ट क्रम में सीक्वेंशियल माध्यम में जो है ये व्यवस्थित होते हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब शुरुआत हो रही है पादप ऊतक की। यहाँ पे आप जो है एक उदाहरण के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। थोड़ा सा मैं इसे छोटा कर देती हूँ। हम्म। ये जो है प्याज के मूल में वृद्धि दिखाई जा रही है, ठीक है। ये जार एक है, ये जार दो है। अब आइए इसका प्रयोग देखते हैं। तो हमने जो है अभी दो शीशे के जार में जो है प्याज लगे हुए देखे, ठीक है। दो शीशे के जार लेते हैं, उसमें क्या करते हैं, पानी भर लेते हैं। अब दो प्याज लेते हैं, ठीक है, जिस प्रकार रखा हुआ था, और दोनों जारों पर एक एक प्याज रख देते हैं, जैसा कि हमने अभी चित्र के माध्यम से देखा। और कुछ दिनों तक दोनों प्याजों की मूलों की लंबाई मापते हैं। अब देखिए पहले, दूसरे और तीसरे दिनों में मूल की लंबाई को माप लेते हैं।
दूसरे जार में रखी प्याज की मूल को चौथे दिन एक सेंटीमीटर काट लेते हैं और इसके बाद दोनों जार में रखी प्याज की मूलों की लंबाइयाँ जो हैं पाँच दिनों तक निरीक्षण करें और उनमें हुई प्रत्येक दिन की वृद्धि की माप को नीचे दी गई तालिका में लिखें। तो आप ये प्रयोग ज़रूर करें, ठीक है, कि किस जार में रखी हुई प्याज की मूल लंबी है। हमारे द्वारा मूल के जो है ऊपरी हिस्से को काट लेने के बाद क्या होता है, वह वृद्धि करती है तो बिल्कुल करेगी। और जब हम जार दो में रखी प्याज की मूल के ऊपरी हिस्से को काटते हैं तो वह वृद्धि करना बंद कर देंगी। क्यों बंद कर देंगी? इसका आंसर यहाँ दिया हुआ है। देखिए, पौधों में जो है वृद्धि जो होती है कुछ निश्चित क्षेत्रों में ही होती है ना, हमने पहले भी पढ़ा है कि कुछ निश्चित क्षेत्र में ही वृद्धि होती होगी, ठीक है। तो ऐसे विभाजित ऊतकों के जो है ना उन भागों में पाए जाने के कारण होता है, और ऐसे ऊतकों को क्या कहते हैं? विभज्योतक ऊतक, ठीक है। विभज्योतक यानी कि विभाज्य ऊतक यानी कि मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कहा जाता है। तो विभज्योतक किस भाग में स्थित होते हैं ये भी तो जानना जरूरी है ना, अभी चित्र के माध्यम से तो हम देखेंगे ही। तो विभज्योतक की उपस्थिति जो होती है वाले क्षेत्रों के आधार पर इन्हें शीर्षस्थ कैम्ब्रियन और अंतर्विष्ट भागों में वर्गीकृत किया गया है। और विभज्योतक के द्वारा ना तैयार जो है नई कोशिकाएं होती हैं जो वो प्रारंभ में विभज्योतक की तरह ही होती हैं, लेकिन जैसे ही ये बढ़ती और परिपक्व होती हैं, ठीक है, इनके गुणों में धीरे-धीरे परिवर्तन होता है और ये जो है दूसरे ऊतकों के घटकों के रूप में विभाजित होती है। अब देखिए, ये हमने जो है थोड़ा सा मैं इसे छोटा कर दूं, हाँ, ये किसी पौधे की विभज्योतक की स्थिति है, ठीक है। ये जो है पार्श्व विभज्योतक है, ठीक है, और ये जो है अंतर्विष्ट विभज्योतक है, और ये जो है शीर्षस्थ विभज्योतक है। यानी कि प्ररोह में देखिए ये जो शीर्षस्थ विभज्योतक है ये जड़ों और तनों की वृद्धि वाले भाग में विद्यमान रहता है। ये कहाँ विद्यमान रहता है? जड़ों और तनों, ठीक है, जड़ों और तनों की वृद्धि वाले भाग में ये विद्यमान रहता है और वह जो है ना इनकी लंबाई में, ठीक है, इनकी लेंथ में जो है वृद्धि करता है। और तने की परिधि और मूल में वृद्धि जो होती है वो किसके द्वारा होती है? पार्श्व विभज्योतक यानी कि कैम्ब्रियन, यानी कि पेड़ जो है होते हैं कुछ मोटे होते हैं, कुछ कम मोटे होते हैं, कुछ पतले होते हैं, तो ये किसके द्वारा होता है? ये पार्श्व विभज्योतक के द्वारा होता है, ठीक है। और अंतर्विष्ट, ये जो अंतर्विष्ट विभज्योतक है कुछ पौधों में जो है पर्व संधियों के पास पाया जाता है, ठीक है। कहाँ पाया जाता है? जहाँ नोड और इंटर नोड होते हैं, ठीक है। तो विभज्योतक की जो कोशिकाएं होती हैं ना ये अत्यधिक क्रियाशील होती है, ठीक है। इनके पास बहुत अधिक कोशिका द्रव्य, पतली कोशिका भित्ति, स्पष्ट केंद्रक होते हैं और उनके पास ना रसधानी नहीं होती। तो क्या हम सोच सकते हैं कि उनके पास रसधानी क्यों नहीं होती?
तो पहले आप ये जान लीजिए कि रसधानी होती क्या है, इनके कार्य क्या होते हैं। रसधानी जो होती है ना, जंतु और पादप कोशिकाओं के कोशिका द्रव्य में पाई जाने वाली क्या है, रचना है। तो कोशिका द्रव्य रहित जो है वे निर्जीव कोशिकाएं, कोशिकीय रचनाएं जो जलनुमा केंद्र जो है तरल पदार्थों में भरी होती है ना, और टोनोप्लास्ट नामक आवरण से घिरी होती है, तो क्या कहलाती हैं, रसधानी। तो ये जो है कहाँ रहता है, कोशिका द्रव्य जो है जहाँ पे नहीं होता, कोशिका द्रव्य में पाई जाने वाली रचना है और कोशिका द्रव्य रहित, ठीक है। ये जो रसधानी है ये कोशिका द्रव्य में ही पाई जाती है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिए। और इनमें जो है भोज्य पदार्थ संचित रहते हैं और जलीय पौधों की रसधानियाँ जो होती है वो गैस युक्त होकर पौधों को तैरने में मदद करती है। तो देखिए उनके पास जो है रसधानी नहीं होती। क्यों नहीं होती रसधानी? क्योंकि विभज्योतक की कोशिकाएं जो होती है बहुत ज़्यादा क्रियाशील होती है ना, और जो उनके टिश्यू के जो भागों में पाई जाती हैं जहाँ पादप में वृद्धि होती रहती है, जैसे कि जड़ और तनी तने जो होते हैं, तो वे क्षेत्र के अनुसार विभाज्योतक होते रहते हैं, विभाज्य होते रहते हैं, और इसलिए इनमें जो है रसधानी नहीं पाई जाती। और हमने कोशिका चैप्टर में रसधानी के बारे में बहुत डिटेल में भी देखा है, आप लोग ज़रूर विजिट करें। अच्छा, अब बात करते हैं स्थायी ऊतक के बारे में कि स्थायी ऊतक जो है क्या होते हैं। तो स्थायी ऊतक किसे कहते हैं? विभाज्योतक द्वारा बनी कोशिकाओं का क्या होता है भाई? विभाज्योतक ऊतक के द्वारा जो है, विभाज्योतक के द्वारा जो है कोश विभाजन हो गया। अब जो विभाजित कोशिकाएं हुई उनका क्या हुआ? ये एक विशिष्ट कार्य करती हैं, ठीक है, और जो है विभाजन की शक्ति को खो देती हैं, और जिसके फलस्वरूप किसका निर्माण होता है? स्थायी ऊतक का, यानी कि परमानेंट टिश्यू। और इस प्रकार ना एक विशिष्ट कार्य करने के लिए स्थायी रूप से और आकार लेने की क्रिया में को जो है विभेदीकरण कहते हैं। तो विभज्योतक की कोशिकाएं जो होती है विशिष्टीकृत होकर विभिन्न प्रकार के स्थायी ऊतक का विकास करती हैं। अब जो है हम एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं, ठीक है, क्रियाकलाप के माध्यम से। अब एक पौधे के तने को लीजिए और अपने शिक्षक की सहायता से उसके पतले सेक्शन काटिए। ये रहा। तो आप देखिए ये तने की सेक्शन की काट है, ठीक है, और जो है इसमें देखिए ये पिथ बने हुए हैं, यहाँ पे संवहन बंडल है, जाइलम होता है, ठीक है, जो पानी और खनिज का जो है आवागमन करता है, फ्लोएम भी होता है जो भोजन बनाता है, भोजन का आवागमन करता है, सॉरी, ठीक है। बाहरी परत जो होती है एपिडर्मिस की होती है, उसके जस्ट अंदर की हाइपोडर्मिस होती है, उसके अंदर की कॉर्टेक्स होती है और उसके अंदर की एंडोडर्मिस होती है। और ये जो सींग के समान आकार निकला हुआ है ये होता है ट्राइकोम। क्या होता है? ट्राइकोम। और इसकी जो लेयर होती है ये होती है क्यूटिकल। क्या होती है? क्यूटिकल, ठीक है। इसमें पिथ भी पाया जाता है, मेटाजाइलम प्रोटोजाइलम भी पाया जाता है। तो ये हो गया काट, ठीक है।
तो जो है हमने तने को ले लिया। अब सभी सेक्शन को सैफ्रनिन से रंजित करें, ठीक है, यानी कि कलर करें और एक अच्छे से कटे हुए सेक्शन को स्लाइड पर रखें और उस पर ग्लिसरीन की एक बूंद डालें, उसको कवर स्लिप से ढक दें और स्लाइड का निरीक्षण जो है सूक्ष्मदर्शी से करें। तो विभिन्न प्रकार की कोशिकाओं का अध्ययन करें और उसके विन्यास को देखें, जैसा कि हमने अभी चित्र के माध्यम से देखा। अब ये कह रहा है कि क्या सभी कोशिकाएं की संरचना समान है? कुछ की समान है, कुछ की समान नहीं है। कितने प्रकार की कोशिकाओं को देखा जा सकता है? तो स्थायी जो है बहुत सारी ऐसी कोशिकाओं को देखा जा रहा है, ठीक है। और क्या हम उन कारणों पर विचार कर सकते हैं कि कोशिकाओं के इतने प्रकार क्यों हैं? अब भाई कोशिकाओं के इतने प्रकार तो होंगे ना, क्योंकि बहुकोशिकी में जो है विभिन्न कार्य करने के लिए अलग-अलग कोशिकाएं होती हैं, तो कोशिकाओं के प्रकार तो होंगे ही अलग-अलग। तो अगले पार्ट में है जो है हम स्थायी ऊतक के प्रकार के बारे में देखेंगे। तो कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। गाइस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर लें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you very much.